अथुरा का holy gate है, जिसके थुरू हम लोग प्रेम मंदिर के लिए जाएंगे अंदर हम लोग प्रवेश कर गया है, अब आगे का दिखाते हैं अब लोग में यहाँ पर धूप महुत हाड किया है और हम लोग पहुट गया है प्रेम मंदिर के लिए हम है और साथ में अंकल लिए हैं इनके बारे में पहले भी हम पोस्ट किये हैं इससबी धनांजा पात्वान थोड़ा ही देर में हम लोग प्रेम मंदिर पहुचने वादे हैं तंक गलियों से होते हुगा है हम लोग पहुच तुके हैं कंस किला के लिए और यहाँ पर देखते हैं क्या क्या है कंस किला है यही जन भूमी है यही जन में वाला या थी था हो कौन वाला जहां पर रखा था यहां पर रखा था यही जन में इस तरीके आप गए तो न गए तो न गए तो पूरा खंधर में तब्दील हो चुका है यही कंस का किला माना जाता है देखें यहां पर एक निगे सब खंधर में तब्दील हो चुका है कि गुभर्मेंट को इस सो पर ध्यान देना चाहिए कंडीशन में बना का रखना चाहिए लेकिन इतना एक्सपेक्टेशन था उतना तो कुछ नहीं था को जी अधिकर नादी कासी नाए यह धराऊना एकर्ण है कि अ स्यlles था देख सकते हैं यही था अभी हम लोग जन्म अस्थली क्रिस्न जन्म अस्थली के तरफ आ चुके हैं यहां पर आसपास का जितना महौल है सब भक्ति माया है आसपास के दुकाने जितना है सभी में पुजा पार्ट है और यहां ध्यातम से रिलेटर नीचे जमिल रहा है और हम लोग मंदिर के अंदर प्रवेस्थ कर चुके हैं देखते हैं के दर से कहां जाना है यहां जाना है यहां पर सामने समान घर यहां पर समान साय जमा होता होगा यहां पर रस देख सकते हैं भीड़ भाव यहां पर सब्सक्राइब देखे यहां इस आपके साथ आपके से अपहएं आपके आपके साथ आपके जाएं किलाल हम अभी निधी बन में हैं यहां कि आप प्याड़ों को देखिए आपस में टिल्टेड मूड़े गया हैं काफी डिफेरेंट अस्ट्रक्चर है कि इस पिन टो देखिए निधिबन होते हुए हम लोग पहुंच चुके हैं बांके बिहारी मंदिर और यहां पर देख सकते हैं चार बज़े का टाइम है लेकिन अभी तक बंद है बस इन ही कारणों से हमें लोटना पड़ रहा है बिना दर्शन किया हुए वैसे अधिक्तर मंदिर और निधिवन का परिकर्मा लोग कर चुके हैं तो एक मंदिर यहां पर छूट ही जाता है फिर कभी फ्यूचर में आना होगा फिल्हाल यहीं से लोट ही जाता है